हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज की वीडियो का टॉपिक ये है कि किस तरीके से हम ChatGPT से कोडिंग करवा सकते हैं, कैसे हम ChatGPT को अपने .NET Framework में integrate करके उसकी हेल्प से हम अपना कॉम्पिटिटिव कोडिंग हम राइट कर सकते हैं, वो भी 10 सेकंड से भी कम समय में। तो चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर और जानते हैं कि किस तरीके से हम अपने .NET Framework में ChatGPT को यूज़ करेंगे। ओके, तो सबसे पहले क्या करना है, आपके सिस्टम में .NET Framework install होना ज़रूरी है, यानी कि आपके पास विजुअल स्टूडियो का कोई सा भी वर्जन, अगर लेटेस्ट वर्जन है तो मच बेटर, वो इंस्टॉलेशन है तो आपका ChatGPT इसमें ईजिली वर्क करेगा। ओके, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक .NET project create करना है। अब ये .NET project किसी भी टाइप के हो सकते हैं, या तो वेब हो सकता है, विंडो एप्लीकेशन हो सकते हैं, या फिर कंसोल बेस्ड एप्लीकेशन हो सकते हैं। तो यहाँ पर मैं यूज़ कर रहा हूँ कंसोल बेस्ड एप्लीकेशन, जहाँ पर हम क्या करेंगे, ChatGPT को integrate करेंगे। अब चलिए जानते हैं कि क्या है ChatGPT. देखो, सिंपली ChatGPT एक तरह से एक टूल है, एक एआई टूल है, जिसकी हेल्प से आप कोई भी उसको क्वेरी पूछ सकते हो और वो आपके लिए काम कर सकता है। आपकी क्वेरी के हिसाब से वो आपको रिस्पॉन्स दे सकता है। इसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं, जैसे कि लेटर राइटिंग, ईमेल राइटिंग, फिर साथ ही साथ कोडिंग राइटिंग, ये सारी और भी कई सारी चीज़ें हम इसके थ्रू कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, मान लीजिए कि हमें एक प्रोग्राम राइट करना है, मान लीजिए कि चाहे हमें एक पॉलिंड्रम बनाना है, या फिर हमें सिंपल इंटरेस्ट फाइंड आउट करना है, या फिर हमें किसी नंबर को रिवर्स करना है। तो इस तरह की अगर कोडिंग हमें c sharp में करनी है तो कैसे होगा। तो ये कोडिंग हम सिर्फ उससे क्वेश्चन पूछेंगे और वो तुरंत हमारे लिए एक प्रॉपर कोड राइट करके आपको दे देगा और उसी कोड को हम अपने प्रोग्राम में यूज़ कर लेंगे। तो बहुत ही कम समय में आपका ये काम हो जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर हम एक नया project क्रिएट कर रहे हैं और नया project क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर आ जाते हैं। हमें क्या बनाना है, कंसोल बेस्ड एप्लीकेशन बनाना है। तो सिंपली आप यहाँ पे c sharp सेलेक्ट करोगे और यहाँ पर वेब जो देख रहे हो एप्लीकेशन वेब ना करके आपको यहाँ पे कंसोल बेस्ड एप्लीकेशन बनाना है। तो सिंपली कंसोल को आप सेलेक्ट करोगे, जैसे कंसोल को आप सेलेक्ट करोगे आपके सामने ये वाला ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, तो बस ये पहला ऑप्शन सेलेक्ट करना है आपको, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपने एप्लीकेशन का एक नाम दे देना है। तो सपोज ये हो जाएगा हमारा ChatGPT demo. Okay, और ये हमने किया नेक्स्ट पे क्लिक और यहाँ पे हमारा एप्लीकेशन सक्सेसफुली हो जाएगा क्रिएट। अब हम बात करते हैं कि कैसे हमें जी ChatGPT को अपने .NET Framework में integrate करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे आएंगे एक्सटेंशन वाले ऑप्शन में, यहाँ पे आएंगे मैनेज एक्सटेंशन। आपके सामने ये विंडो ओपन होकर आएगी। तो यहाँ पर आप देख रहे हो सर्च एरिया, सर्च एरिया में आपको सिंपली टाइप करना है ChatGPT. आपको बस ये टाइप करके यहाँ पे सर्च करना है। आपके सामने कई सारे ऑप्शन आएंगे, इसमें से हम सेकंड वाला जो ऑप्शन है विजुअल chat gpt स्टूडियो, हमें ये इंस्टॉल करना है। सिंपली इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे, डाउनलोड पे क्लिक करेंगे और फिर ये इंस्टॉलेशन इसका स्टार्ट हो जाएगा। जैसे आपने डाउनलोड पे क्लिक किया, आपके सामने ये विंडो आएगी इंस्टॉलर का, फिर यहाँ पे मॉडिफाई पे क्लिक करना है और फिर ये इंस्टॉलेशन इसका स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर आपका इंस्टॉलेशन सक्सेसफुली हो चुका है। आपके सामने इस तरह के विंडो आ जाएगा। फिर आप इसको क्लोज कर लो। ठीक है, तो क्लोज कर लो। सिंपली जब आप डाउनलोड करोगे ना तो आपको विजुअल स्टूडियो को क्लोज करना पड़ेगा, क्योंकि इंस्टॉलेशन हो जाए उसके बाद फिर से हम क्या करेंगे, आपको अपना विजुअल स्टूडियो फिर से ओपन करना पड़ेगा। जो आपने एप्लीकेशन क्रिएट किया है उसको आपको फिर से ओपन करना पड़ेगा। ओके, और यहाँ पे रिसेंटली जो मैंने project क्रिएट किया था उस project को मैं ओपन कर लेता हूँ।
तो दोस्तों ये हमारा एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो कंसोल डॉट राइट लाइन में हेलो वर्ड ये लिखा हुआ है। तो अगर एक बार हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो सिंपली क्या आएगा आउटपुट, हम वो देखना चाहते हैं, हेलो वर्ड आएगा या नहीं आएगा। तो यहाँ पर एक ही लाइन का कोड है, इसमें हेलो वर्ड है तो डेफिनेटली आपका आउटपुट यही आएगा। बट मैं चाहता हूँ कि अगर मुझे कोई कोडिंग करना है, यहाँ पे कोई प्रोग्राम राइट करना है, सपोज दो नंबर को ऐड करना है, तो क्या वो भी यहाँ पे दिखेगा या नहीं दिखेगा। तो एक बार हम देखते हैं। हमारा एग्जीक्यूशन स्टार्ट हो चुका है, हमारा ये कमांड प्रॉम्प्ट का विंडो ओपन हो चुका है और यहाँ पर ऊपर आप देख सकते हो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, हेलो वर्ड। आउटपुट आप चेक कर सकते हो, हेलो वर्ड यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो हम इसको क्लोज कर देते हैं।
यहाँ पर हमारा हेलो वर्ड आउटपुट।
आउटपुट हमें दिख रहा है, बट अब हम बात करते हैं कि किस तरीके से हमें ChatGPT की हेल्प से कोडिंग करना है। तो सिंपली देखो आपको आना है व्यू में आना है। व्यू में आओगे यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा अदर विंडो। अदर विंडो पे आप आओगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा ये visual chat GPT studio turbo. आपको ये वाला विंडो ओपन करना है, इस पर क्लिक करोगे ये ओपन हो जाएगा, ठीक है। आप इसको फिर अपने हिसाब से ड्रैग एंड ड्रॉप कर लो जहाँ भी आपको चाहिए। ओके, तो यहाँ पे देखो ये जो विंडो आप देख रहे हो, इस विंडो में क्या करना है, मान लो अभी के लिए यहाँ पे यहाँ पर देख रहे हो नीचे जो देख रहे हो ये टेक्स्ट बॉक्स, ये आपका चैट एरिया। यहाँ पर आप अपना जो भी क्वेरी है, जो भी क्वेश्चन है, जो भी आप कोड लिखवाना चाहते हो उसको आपको यहाँ पे टाइप करना पड़ेगा। सपोज कि मैं चाहता हूँ कि write a program to print simple interest something, okay. तो यहाँ पर मैं राइट करने वाला हूँ write a program to print simple interest. तो ये है हमारा क्वेश्चन। और फिर हमें क्या करना है, ये आप देख रहे हो सेंड बटन पर क्लिक कर देना है। ओके, अब जब भी मैंने सेंड पे क्लिक किया तो क्या रहा है, प्लीज़ सेट करो OpenAI API Key. अब यहाँ पर आ जाओ, तो ये आपका ओके पे क्लिक किया तो ये आ चुका है। अब यहाँ पर क्या है, OpenAI API Key, this is OpenAI API Key. अब ये API की हमें कहाँ से मिलेगा? तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो ChatGPT का जो API की है उसको आप कैसे integrate करोगे। तो यार इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा OpenAI की वेबसाइट पे जाना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर आओगे आपको दिख रहा है डेवलपर ऑप्शन, यहाँ पे क्या है API रेफरेंस, आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा। तो ChatGPT ये ओपन होके आएगा। अगर आपने लॉगिन किया हुआ है तब तो ठीक है, अगर आपने लॉगिन नहीं किया हुआ है तो आपको क्या करना पड़ेगा, फिर से लॉगिन करना पड़ेगा। देखो जैसे मैंने इस पर क्लिक किया तो ये विंडो ओपन होके आ गया, यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन है तो लॉगिन पे चले जाओ। यहाँ पर आपको अपना ईमेल एंटर करना है, जो भी आपने अकाउंट बना रखा है जिस भी ईमेल का ChatGPT पे। यहाँ पर आपको ChatGPT पे लॉगिन कर लेना है, अपना यूजर नेम पासवर्ड या फिर ईमेल आईडी और पासवर्ड एंटर करके। जैसे आप लॉगिन करोगे आपके सामने ये विंडो ओपन होकर आएगी एक। देख पा रहे हो मैं यहाँ पे सक्सेसफुली लॉगिन हो चुका हूँ। यहाँ पर आप देख पा रहे हो पर्सनल आइकॉन, यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा है पर्सनल, आप इस पर क्लिक करोगे, पर्सनल पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको मिलेगा एक ऑप्शन व्यू API का, आपको इस पर क्लिक करना है व्यू API। आपके सामने ये API विंडो आ जाएगी। अब यहाँ पर मेरे पास कोई भी अभी API मैंने क्रिएट नहीं किया है, तो मैं क्या करूँगा, क्रिएट न्यू सेक्रेट की। तो आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है, क्रिएट न्यू सेक्रेट की पे आपको क्लिक करना है, तो आपका API की जनरेट होगा। यहाँ पे क्लिक करो, और यहाँ पर आपको इसको नाम दे देना है, लाइक मैं देता हूँ माई टेस्ट की, ठीक है, ये मैंने दे दिया। अब क्या करेंगे, इस पर क्रिएट सीक्रेट की, इस पर मैंने क्लिक किया और यहाँ पर आप देख पा रहे हो एक की आपका यहाँ पे जनरेट हो चुका है। तो आपको क्या करना है, इसको कॉपी कर लेना है, सिंपली आपको इसको कॉपी करना है। फिर आप क्या करोगे, विजुअल स्टूडियो में आ जाओगे, यहाँ पर आप चलोगे टूल में, टूल में आएंगे, ऑप्शंस में आ जाएंगे, यहाँ पर आपको मिलेगा सबसे लास्ट में एक option visual chat GPT studio, यहाँ पर आपको क्लिक करना है, जर्नल पे आना है। जर्नल पे क्लिक करोगे तो आपको ये दिखेगा, यहाँ पे क्या लिखा है, open API, OpenAI API Key आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पर ये, ये इनिशियली एम्प्टी होगा, ठीक है, मैंने कुछ रैंडम यहाँ पे वर्ड यहाँ पे पेस्ट किए थे तो उस पर मत जाना, ये इनिशियली एम्प्टी रहेगा। तो यहाँ पर जो भी आपने कॉपी किया ना, यहाँ से ये जो की आपने कॉपी किया, इसी की को क्या करेंगे हम यहाँ पर लाके पेस्ट कर देंगे। इसको मैंने पेस्ट कर दिया, क्या करेंगे, ओके पे क्लिक कर देंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद इसको हम सेव कर लेंगे, एक दो बार रिफ्रेश कर लेंगे। अगर ज़रूरत पड़ी तो हम क्या कर लेंगे, यहाँ पर पूरे के पूरे प्रोजेक्ट को हम क्या कर लेंगे, अगर ज़रूरत पड़ी तो हम बिल्ड कर लेंगे, ठीक है, सिंपली। तो इसको मैंने सेव कर लिया। सेव करने के बाद अब हम चलते हैं, हम ये चेक करेंगे कि क्या ChatGPT हमारे लिए कोड राइट कर रहा है या नहीं कर रहा। तो क्या क्या है उसका ऑप्शन, मैंने बताया था व्यू में आएंगे, व्यू में आओगे तो क्या मिलेगा, अदर विंडो ऑप्शन, यहाँ पर आपको मिल जाएगा विजुअल ChatGPT स्टूडियो। आपको इस पर नहीं, ये टर्बो वाले पे जाना है, सेकंड ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक करना है, तो ये विंडो ओपन होकर आ जाएगी। नीचे का जो एरिया आप देख रहे हो, यहाँ पर आपको क्या करना है, अपना जो भी क्वेरी है, सपोज कि अगर आप चाहते हो write a program to print simple interest in C sharp, तो आपको वो एग्जैक्टली आपको यहाँ पर जो भी टास्क आप चाहते हो, जिस भी तरह की कोडिंग आप करना चाहते हो, वो क्वेश्चन आप आपको यहाँ पर पुट कर देना है। मेरा जो क्वेश्चन है कि मैंने कहा write a program to find simple interest, ये है। अब हम क्या करेंगे, सिंपली हमने इंटर पे क्लिक किया, यानी सेंड पे क्लिक किया। अब आप देख रहे हो ChatGPT ये इस क्वेश्चन को इसने रिसीव किया और वो इसके अकॉर्डिंग वो अपना क्या रिजल्ट प्रिपेयर कर रहा है। अब थोड़ी देर में आप देखोगे आपका प्रॉपर जो भी एग्जैक्ट प्रोग्राम होगा सिंपल इंटरेस्ट के लिए, वो आपको ChatGPT यहाँ पे प्रोवाइड कराएगा। ओके, now आप देख पा रहे हो ये आपका कोड रेडी हो चुका है। आपको क्या करना है, इसको मैक्सिमाइज करना है। जैसे आप मैक्सिमाइज करोगे, ओ माय गॉड, तो आप देख पा रहे हो आपके सामने आपके स्क्रीन पे प्रॉपर कोड आ चुका है, जिसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हो, सिंपल इंटरेस्ट प्रोग्राम को इजीली एग्जीक्यूट कर सकते हो। तो ये प्रॉपर पूरा का पूरा यहाँ पे कोड आ चुका है। तो क्या करेंगे, हम सिंपली ये पूरा कोड कॉपी कर लेते हैं। ये मैंने इसको कर लिया कॉपी। हम चलेंगे विजुअल स्टूडियो में वापस आएंगे, फिर से मिनिमाइज कर देते हैं। अब यहाँ पर ये जो पेज है हमारा, अब यहाँ पर क्या करेंगे, इसको कंट्रोल सी और कंट्रोल बी, यहाँ पर हमने इसको पेस्ट कर दिया। ये हमने प्रॉपर कोड आप देख पा रहे हो, इसको हम यहाँ पे मिनिमाइज कर देते हैं, that is dock, यहाँ पे नीचे हमने कर दिया, ठीक है। अब देखो ये हमारा प्रॉपर कोड है। जरा कोड देखते हैं, यहाँ पे कह रहा है कि इंटर प्रिंसिपल अमाउंट, आपको ये इंटर करना है, फिर कह रहा है enter time period, and then यहाँ पे कैलकुलेट करके आपको सिंपल इंटरेस्ट यहाँ पे दे दे रहा है। तो सिंपली हम क्या करते हैं, इसको हम सेव कर लेते हैं, इसको एग्जीक्यूट करते हैं और देखते हैं कि क्या ये आपको आउटपुट दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा। ओके, तो हमारा ये कंसोल ओपन हो चुका है। यहाँ पे कह रहा है इंटर प्रिंसिपल अमाउंट, तो मान लो हमारे पास ये हो गया, इंटर किया तो कह रहा है इंटर इंटरेस्ट रेट तो 4.6 का है। अब कह रहा है इंटर टाइम पीरियड पाँच साल के लिए। ओ my god, your simple interest is okay. So now you can see तो जो भी कोड ChatGPT ने टाइप करके दिया है आपको, वो कोड प्रॉपरली वर्क कर रहा है और बहुत अच्छे से एग्जीक्यूट भी कर रहा है विदाउट एनी एरर। आप देख पा रहे हो प्रॉपर इसने सारा इनपुट यूजर से लिया और आपको एक रिजल्ट यहाँ पर दिखा दिया इसने। ओके, अब हम ट्राई करते हैं कुछ और चीज़ें करते हैं। जैसे तो अब हम क्या करेंगे, दो नंबर को ऐड करने का प्रोग्राम हम ChatGPT से टाइप कराने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे राइट, सो सिंपली ये हमारा क्वेरी है और यहाँ पर आपको इस बटन पर क्लिक करना है। ओके, नाउ अब आप देख पा रहे हो हमारा जो कोड है ये हमने लिखा था ना, यहाँ पे लिखा है कि write a program to add two number. ठीक है, अब इसका रिजल्ट यहाँ पर आ चुका है। इसका रिजल्ट क्या है कि यहाँ पर आप देखो कह रहा है enter first number, enter second number, अब इन दोनों नंबर को ऐड करके यहाँ पर आपको दे देगा। ओके, ये है और यहाँ पर हमने कंट्रोल ए किया, कंट्रोल we paste कर दिया, इसको सेव कर लेते हैं और हमने इसको एग्जीक्यूट किया। सो इंटर फर्स्ट नंबर, पहला number five, second number nine and the total the sum of five and nine is equal to fourteen. Okay, यहाँ पर हम क्या दे रहे हैं कि भैया हमें ट्रायंगल प्रिंट करो। ठीक है, write a program to print triangle, triangle pattern हमें प्रिंट कराना है। तो ये मैंने कमांड दे दिया अपने ChatGPT को। ओके, रेडी हो चुका है हमारा कोड। यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारा क्वेरी था कि हमें क्या करना है, ट्रायंगल पैटर्न बनाना है ChatGPT की हेल्प से। और उसने आप प्रॉपर यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि फॉर लूप, दो फॉर लूप, ठीक है, यहाँ पे उसने कोड बना के दे दिया। आप क्या करो, पूरा का पूरा कॉपी कर लो, यहाँ से कॉपी कर लिया और वापस अपने प्रोग्राम में आ जाएंगे हम। ठीक है, यहाँ पे कंट्रोल ए कंट्रोल बी, ये हमने सेव कर दिया इसको। तो ट्राई करते हैं पैटर्न, हमें कितने पैटर्न चाहिए, तो मैंने बोला फाइव का चाहिए, पाँच। तो आप देख रहे हो फाइव का यहाँ पर आपको दिख गया, ट्रायंगल आपको दिख रहा है। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, फिर से इसे एग्जीक्यूट करते हैं। इस बार हम बड़ा सा ट्रायंगल बनाएंगे और टेन का, तो टेन, ओ माई गॉड, ये देखो इसने बनाना स्टार्ट कर दिया है ना। तो अब हम इसको करेंगे एग्जीक्यूट और चेक करते हैं कि हमारा जो ट्रायंगल है वो कैसे बनेगा। तो मैंने कहा ट्वेंटी फाइव रो का बनाओ। अब इसने टाइप करना स्टार्ट कर दिया, ओहो, तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो आपका ट्रायंगल पूरी तरीके से रेडी हो चुका है। तो सिंपली आप इतना कॉम्प्लेक्स कोडिंग आप इजीली राइट कर सकते हो ChatGPT की हेल्प से। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके सब्सक्राइब कर लेना चैनल और कमेंट पे मुझे बताना कि कैसा लगा आपको ये वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।